Hello and welcome back. हमने लास्ट वीडियो बनाया था महिंद्रा अल्फा ई ऑटो के लॉन्ग टर्म रिव्यू के बारे में। उसके बाद हमारे पास कई कमेंट्स आए यूज़र के कि हमें देखना है कि आपका जो ई व्हीकल है आप उसको कैसे चार्ज करते हैं, आपका होम चार्जिंग सेटअप कैसा है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह हम इसको चार्ज करते हैं, क्या क्या बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं आपको जब भी आप जो है इस तरह के चार्जिंग सेटअप्स घर में लगाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चार्जिंग सेटअप के रिगार्डिंग एक बहुत ही सिंपल मैं आपको बात बताता हूं कि इसके अंदर जैसा कि अगर आप कोई भी कार लेके आते हैं वो भी ev वाली, जैसे कि लास्ट टाइम हमने बता चुके हैं tata tiago के रिगार्डिंग भी हम कई वीडियो बना चुके हैं, तो उसके अंदर जब आप करते हैं तो आपको घर में कई सारी और चीज़ें भी लगानी पड़ती हैं, बहुत सारा सेटअप करना पड़ता है। जैसे कि आपको अर्थिंग के लिए सेटअप करना पड़ता है, एमसीज वगैरह लेके आनी पड़ती हैं, और भी tata के कई सारे जुगाड़ आते हैं वो करने पड़ते हैं। और वो जुगाड़ की वजह से जो है थोड़ा सा हैसल हो जाता है। कोई भी नया ev जो ओनर है वो कार वगैरह लेता है तो उसके लिए थोड़ा सा कॉस्टली पड़ते हैं वो सारी चीज़ें। वैसे तो tata जो है एमसी वगैरह और कई सारे सेटअप देता है, लेकिन अर्थिंग के लिए आपको खुद ही जो है वो सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। विदाउट अर्थिंग के आप जो है tata की गाड़ियों को चार्ज नहीं कर सकते। मैं अगर आपको इस ऑटो की रिगार्डिंग बताऊँ तो इसमें कुछ भी सेटअप नहीं करना पड़ता है। नॉर्मल आपके पास एक चार्जर होता है, चार्जर को आपने प्लग किया और डायरेक्टली आप उसको चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको चार्जर दिखा देता हूं और उसके बाद चार्जिंग वगैरह लगा के दिखा देता हूं। तो ये है एक्चुअली चार्जर का बॉक्स। tata की गाड़ी में आपने देखा होगा जो चार्जर है वो काफ़ी कॉम्पैक्ट सा, सिंपल सा, छोटा सा होता है, लेकिन यहाँ जो है जो चार्जर एक्चुअली काफ़ी बड़ा रहता है। तो ये एक्चुअली इसका बॉक्स है, इस पर काफ़ी इसकी ब्रांडिंग लिखी हुई है, एक्सियम ब्रांड है, ई रिक्शा बैटरी चार्जर है। तो ये है हमारा मेन चार्जर जिसकी मदद से हम जो है ये e alpha auto actually charge करते हैं। ये एक्चुअली काफ़ी हैवी है, लाइक मेरे हिसाब से शायद 3 या 5 किलो इसका वेट है, समथिंग हैवी है। ब्रांडिंग इसके ऊपर लिखी हुई है, क्या इसकी जो है इनपुट वोल्टेज वगैरह है, क्या इसका इनपुट करंट वगैरह है, मैक्स आउटपुट वगैरह, बैटरी की सीरीज़ वगैरह लिखी हुई है, और कुछ basic information like for 4 battery system only, क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया 4 बैटरीज एक्चुअली इसके अंदर लगती हैं, तो उसको चार्ज करने के लिए इस्तेमाल होता है। साथ ही में यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसको जो है पानी से दूर रखना है। अब जो दूसरी चीज़ है इसके अंदर, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस जो tata की वीडियोज़ हैं उनमें भी दिखाया कि आपको कैसे फाइंड आउट करना है कितना परसेंटेज हो चुका है, यहाँ पर भी बिल्कुल वैसा ही है। आप यहाँ से ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जैसे चार्जर ऑन होगा ये इंडिकेटर चलेगा, यहाँ पे फिर परसेंटेज आता है कि 30% है, 50 है, 80 है या 100% है। जब तक ये पूरी तरह चार्ज नहीं होगा तब तक वो पर्टिकुलर लाइट ब्लिंक करती रहेगी। जैसे 100% हो जाएगा तो ये सारी ग्रीन हो जाएंगी, ब्लिंक करना बंद कर देंगी। जैसे देखिए मेंस ऑन होगा तो ये लाइट जलना स्टार्ट हो जाएगी।
आपके इसके अंदर के कुछ जो भी इसके कंपोनेंट है वो दिख रहे होंगे। इसके साथ हमें एक लंबी वायरिंग देखने को मिलती है। ये 3 पिन वाला चार्जर है जो कि पावर प्लग के अंदर हमें लगाना होता है, और ये है डायरेक्टली जो हम ऑटो के अंदर लगाते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि ये जो सॉकेट है एक्चुअली नीचे कनेक्ट करना है। तो मैं आपको एक बार क्लोजअप से दिखा देता हूँ कि किस तरह लगता है। तो ये एक्चुअली पार्ट है जहाँ पे हमें इसको चार्ज लगाना है। यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना होता। यहाँ पे एक्चुअली क्या होता है, आपको इस लिड को एक्चुअली ऊपर उठाना होता है, और ऊपर उठाने के बाद आपको देखिए नीचे वहाँ पे सॉकेट दिख रहा होगा, वहाँ पे एक्चुअली इंसर्ट करना होगा। ओके, अभी यहाँ पे जो है ये प्लग हो गया है। तो अब मैं जो है डायरेक्टली इसको जो सेकंड पार्ट है उसको पावर प्लग के अंदर लगाता हूँ। डायरेक्टली आपको जो 3 पिन जो प्लग है ये अपने घर के अंदर जहाँ भी आप जो है 3 पिन का प्लग है, एक्चुअली पावर प्लग जिसको बोलते हैं, जिसमें आप अपनी जो है आयरन वगैरह करते हैं या एसी वगैरह का प्लग लगाते हैं, वहाँ पे आपको ये लगाना है। ये देखिए ऊपर वाला जो रेड आपको दिख रहा है वो हो गया मेन ऑन। अब ये जो है चार्ज लगना स्टार्ट हो गया है। चार्जर नीचे ऑन दिखा रहा है। 30% वाली जो है जली हुई, इसका मतलब ये इतना चार्ज है। 50% के ऊपर ये ब्लिंक कर रहा है अभी। इसका मतलब ये है कि ये इन बिटवीन 30 से लेके 50% के अराउंड चार्ज है। तो ऐसे ऐसे करके ये ऊपर तक बढ़ता जाएगा जब तक 100% नहीं हो जाता पूरी तरह, तो ये बिल्कुल ऐसे रुक जाएगा। सेकंड साइड से देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर एक्चुअली काफ़ी तरह के सर्किट बोर्ड्स वगैरह लगे हुए हैं। तो यहाँ पे एक लगा हुआ है फ़ैन। ये फ़ैन बिल्कुल वैसा है जैसा कि आपके CPUs में आपने देखा होगा। CPUs के अंदर CPU की जो भी हॉट एयर्स वगैरह है वो सब बाहर निकालने के लिए जैसे इस्तेमाल किया जाता था वैसे इसमें होता है, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी बड़ा सर्किट बोर्ड है एक्चुअली। ये अभी हमने लगा दिया है। तो इसको जो है चार्ज होने में तकरीबन फुल चार्ज होने में समवेयर अराउंड लाइक 7 to 8 hours इसको लगते हैं, और उसके बाद ये फुल चार्ज हो जाता है। उसके बाद आप इसको बड़े आराम से लाइक 70-75 किलोमीटर तक रन कीजिए, और जैसे बैटरी ड्रेन हो जाती है आप वापस आके इसको दोबारा से चार्ज लगा सकते हैं। देखिए इसका जो सेटअप है काफ़ी सिंपल है, कुछ भी नहीं है। घरों के अंदर जैसे नॉर्मल आपके जो पावर प्लग होता है उसके अंदर आपको लगाना है, और यहाँ पे कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई जो है अर्थिंग वगैरह करना है, कुछ भी नहीं करना आपको, बस नॉर्मली यही करना है और इसी से आपका व्हीकल एक्चुअली चार्ज हो जाएगा। आपको मैं एक बार बैटरी कंपार्टमेंट जो है वो दिखा देता हूँ। ये है एक्चुअली इसका बैटरी कंपार्टमेंट। इसके अंदर जो अपनी घरों के अंदर इन्वर्टर के अंदर जो बैटरी लगाते हैं वो वाली होती है। तो ये इसके अंदर टोटल रखी हुई है 4, 2 इस साइड में एंड 2 इस साइड में। अंदर आप सर्किट वगैरह देख पा रहे होंगे, वायरिंग वगैरह जो है वो सब है। तो ये है इसका काफ़ी सिंपल सा, काफ़ी बेसिक सा दिखने वाला चार्जिंग सेटअप। कुछ भी अलग से करने की आवश्यकता नहीं है, काफ़ी बेसिक सेटअप है। तो आज की वीडियो में इस तरह की डिटेल्स के रिगार्डिंग सिर्फ इतना ही। अगर आपको कोई और डाउट है तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।